झारखंड विधानसभा चुनाव से पहले पुलिस ने एक करोड़ रुपए से अधिक नकदी बरामद की है। शुक्रवार को पलामू और धनबाद जिले में ये रकम बरामद की गई है। पलामू जिला के सत्तर सतबरवा थाना क्षेत्र में वाहन चेकिंग के दौरान एक गाड़ी से 60 लाख रुपए मिले हैं और कार में मौजूद लोग इस संबंध में संतोषजनक जवाब नहीं दे पाए तो पुलिस ने रुपयों को जब्त कर लिया है। वहीं दूसरी ओर धनबाद जिला के पूर्वी टुंडी थाना क्षेत्र में लटानी चेक पोस्ट के पास फ्लाइंग स्क्वाड की टीम को बड़ी सफलता हाथ लगी है। यहां से टीम ने उनचालीस लाख रुपए की एक सा, के साथ एक व्यवसायी को पकड़ा है। व्यवसायी अमित कुमार शाह Deoghar से गोविंदपुर आ रहे थे और इसी दौरान चेक पोस्ट पर पुलिस ने उन्हें रुपए के साथ गिरफ्तार कर लिया। जांच के लिए आयकर विभाग के अधिकारी को भी बुला लिया गया है और फिलहाल जांच की जा रही है।